Hello friends, welcome to my channel. आज मैंने अपना ब्लॉग मॉर्निंग से स्टार्ट किया है। अभी सुबह के साढ़े पाँच बज रहे हैं। मैं सुबह को उठने के बाद बाहर में थोड़ा देर कम से कम पाँच दस मिनट बैठती हूँ। तुरंत उठने के बाद ही मुझे काम करना अच्छा नहीं लगता है, तो मैं यहाँ पे बस थोड़ी देर इसी तरह से बैठती हूँ और मुझे बाहर बैठकर गर्म पानी पीना, पक्षियों की चहचहाट की आवाज़ सुनना बहुत ही अच्छा लगता है। और थोड़ी देर इसी तरह से बाहर बैठकर बाहर का नज़ारा को देखती हूँ और उसके बाद में मैं अपने कामों में लग जाती हूँ। मैं झाड़ू लेकर आ गई हूँ और सबसे पहले मैं किचन और सोफ़ा वाले रूम के तरफ झाड़ू लगा लेती हूँ और अपने रूम के तरफ अभी मैं झाड़ू नहीं लगाती हूँ क्योंकि बच्चे सो रहे होते हैं तो मैं उनको डिस्टर्ब नहीं करना चाहती, क्योंकि अगर मेरा छोटा बाबू उठ जाएगा तो मेरा काम रुक जाएगा और मुझे जल्दी जल्दी नाश्ता रेडी करना होता है सुबह के टाइम में, क्योंकि हस्बैंड को ड्यूटी जाना रहता है। और यहाँ पर मेरी झाड़ू कंप्लीट हो गई है। मैं कचरों को उठा लेती हूँ और उसके बाद मैं अपने जो भी किचन के काम है वो मैं स्टार्ट कर देती हूँ। यहाँ पर मैंने कुकर में चने की दाल और आलू को लिया है। चने की दाल को मैंने रात में ही भिगो कर रख दिया था और अभी मैं चने की दाल और आलू को कुकर में बॉईल कर लूँगी। और आज मैं चना दाल, आलू और परवल की मिक्स सब्जी बनाने वाली हूँ। तो यहाँ पर मैंने कुकर में बॉईल होने के लिए दे दिया है चना दाल और आलू को, और यहाँ पर मैं परवल को काट ले रही हूँ। परवल का जो ऊपर वाला जो छिलका होता है उसको मैं चाकू की सहायता से हल्का हल्का छील कर काट ली हूँ और अभी मैं आटा भी गूँथ कर रख लेती हूँ। इधर कढ़ाई पर मैंने तेल गरम होने के लिए दे दिया है और जब तक से तेल गरम हो रहा है तब तक से मैं यहाँ पे प्याज को काट लेती हूँ और उसके बाद मैं प्याज को काट के डाल दे रही हूँ। और जब प्याज सुनहरा हो जाएगा तो मैं इसमें जो कटे हुए परवल है उसको भी मैं डाल दूँगी। और दूसरे साइड चूल्हे पे मैंने चाय चढ़ा दिया है। हम लोग का सुबह को लाल चाय पीने का आदत है तो यहाँ पे मैंने चाय को चढ़ा दिया है। और यहाँ पे सब्जी में मैंने टमाटर को भी काट कर डाल दिया है और नमक स्वाद अनुसार मैं यहाँ पे डाल दे रही हूँ। और सब्जी को चलाकर उसको ढक के पकने के लिए छोड़ देना है। यहाँ पर मैंने मसालों में जो मैं डेली यूज करती हूँ वही मसालों को मैंने यहाँ पे लिया है। बस अदरक लहसुन का पेस्ट भी इस मसालों में मिक्स कर लिया है और इसको मैं सब्जी में डालकर अच्छे से पका ले रही हूँ। और उसके बाद चना दाल आलू को भी इसमें मिला दूँगी और उसके बाद में इसको भी अच्छे से पका लूँगी।
मैंने कढ़ाई को दूसरे चूल्हे में रख दिया है और अभी मैं तवा को इस चूल्हे में रख दे रही हूँ और रोटी बना लूँगी और सब्ज़ी मेरी रेडी हो गई है बनकर। रोटी सब्ज़ी मैंने बना लिया है और यहाँ पर मैं अपने बेटे को ब्रश करवा दे रही हूँ। वो ब्रश खुद से कर लेता है, पर धोने का काम जो होता है वो मुझे ही करना पड़ता है, क्योंकि वो ठीक से नहीं धो पाता है, वो कपड़ा को भिंगा लेता है, इसलिए मैं ही उसका जो धोने का काम होता है वो मैं ही कर देती हूँ। और बगल में मेरी सास कुर्सी में बैठी हुई है मेरे छोटे बाबू को लेकर। मैं जब घर के कामों को करती हूँ तो मैं अपने छोटे बाबू को उसकी दादी को दे देती हूँ, तो उसके बाद मैं अपना जो भी काम है वो निश्चिंत होकर अच्छे से कर लेती हूँ। यहाँ पर मैं चावल को साफ़ कर रही हूँ। ये घर के चावल है तो इसमें भूसा कंकड़ सब रहते हैं, तो इसको साफ़ करना ज़रूरी होता है। तो मैं यहाँ पे सूप से साफ़ कर ले रही हूँ और अच्छे से धोकर चावल को लगा दूँगी। और चावल डालने के बाद मैं अपने रूम में आ गई हूँ और अपना जो भी क्लीनिंग का काम है वो मैं स्टार्ट कर दी हूँ। और सबसे पहले मैं मच्छरदानी को खोल कर अच्छे से मोड़ के रख दूँगी और उसके बाद मैं बेड वगैरह साफ़ कर लेती हूँ और घर को झाड़ू करके पोछा भी लगा लूँगी। अभी आप मेरे बेटे के दोनों हाथों में चिप्स का पैकेट देख सकते हैं। वो ब्रश करने के बाद सीधे दुकान भाग गया था अपने दादू के साथ और ये चिप्स वगैरह लेकर आया है। और ये वही चिप्स का पैकेट लेकर आता है जिसके अंदर में खिलौना निकलता है। इसको खिलौनों का बहुत ही ज़्यादा शौक़ होता है। ये बस लेकर आता है और देखता है फाड़ कर कि इसमें क्या निकला है, कौन सा खिलौना निकला है। इसको खिलौना जो तरह तरह के खिलौने होते हैं इसे बहुत ही ज़्यादा पसंद आते हैं। और मैं इसको बार बार बोलती हूँ कि दुकान मत जाना बेटा, लेकिन कब चुपके से चला जाता है अपने दादू के साथ दुकान, मुझे पता भी नहीं चलता है। मैं अपने कामों में बिजी रहती हूँ और ये कब दुकान से आ जाता है मुझे पता भी नहीं चलता है।
और यहाँ पर मैं अपने बेटे को नहला कर ले आई हूँ और इसको मैं रेडी कर दे रही हूँ। और इसको रेडी कर देने के बाद मैं खुद भी नहा लूँगी और जो भी नहाने के बाद पूजा वगैरह होता है वो मैं कर लूँगी और उसके बाद ही मैं नाश्ता करूँगी। अभी मैंने नहा लिया है और कपड़ों को मैं धूप में दे दे रही हूँ सूखने के लिए। और बीच में नहा कर जब मैं आई तो उस टाइम मेरा छोटा बाबू उठ गया था। तो सबसे पहले मैंने उसको पहले दूध पिलाकर सुला दिया और उसके बाद मैं यहाँ पर कपड़ा सुखाने के लिए आई हूँ। और इसी तरह से बीच बीच में मुझे अपने छोटे बेटे को भी ध्यान देना पड़ता है और जिसके कारण मेरा जो काम है वो थोड़ा सा लेट से ही होता है। और यहाँ पे मैंने सभी काम ख़त्म करने के बाद मैं यहाँ पे नाश्ता कर ले रही हूँ और नाश्ता करने के बाद लास्ट में मैं आराम से इत्मीनान से बैठ के पेपर पढ़ लेती हूँ। और इसी तरह से मेरा जो मॉर्निंग का रूटीन है वो मेरा ग्यारह बजे तक ख़त्म हो गया और मैं अपने वीडियो को यहीं पे एंड करती हूँ। आप लोगों को मेरी वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब।